Hello intelligence, welcome to Akshay Chopra Maths. आज की हम वीडियो में टेंथ क्लास का Standard Maths 2023 का पेपर, जिसका कोड 30/1/1 है और Set 1 है, आज हम उसका Section-E डिस्कस करने वाले हैं। जो पहले चार सेक्शन है, Section A B C D, वो हम प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो इसके पहले हमने जितने भी पी वाई क्यूज़ करे हैं, प्लस जितने भी सैम्पल पेपर करे हैं और जो इसके पीछे A B C D section करे हैं, उन सब का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन से चेक कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं Section-E के साथ। The very first question, that is question number 36 is India Meteorological Department observes seasonal and annual rainfall every year in different sub divisions of our country. ठीक है, सीजनल रेनफॉल मतलब किस सीजन में कितनी रेनफॉल हुई है, and on an average annual rainfall मतलब ऑन एन एवरेज एक साल में कितनी रेनफॉल होती है, वो सारा कुछ सर्वे करा गया। उसके अकॉर्डिंग ये कुछ डाटा है हमारे पास। It helps them to compare and analyse the results. The table given below shows sub division wise seasonal rainfall in millimetre in 2018। 2018 का डेटा है, ठीक है। तो ये आ गई रेनफॉल इन मिलीमीटर और ये आ गया नंबर ऑफ सब डिवीजन। मतलब 200 से 400 मिलीमीटर की रेन वाले कितने एरियाज हैं, 2, 400 टू 600 आर 4, 600 टू 800 आर 7, ऐसे रीड करना है, ठीक है। चलिए, तो based on this information answer the following question. Write the modal class. Modal class आपको पता है बेटा मॉडल क्लास कैसे करते हैं, जहाँ भी सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा फ्रिक्वेंसी क्या है, 7 है, तो यही अपनी क्या हो जाएगी मॉडल क्लास, यही अपनी क्या हो जाएगी बेटा मॉडल क्लास। तो मॉडल क्लास क्या आ गई 600 टू 800। Okay, getting my point. तो इसी तरह से इसको क्या लिखेंगे, सिंस मैक्सिमम, क्या लिखेंगे इसको, since maximum frequency is, maximum frequency क्या है बेटा 7, which is of, which is of 600 to 800 class, ठीक है। तो देयरफॉर जो अपनी मॉडल क्लास होगी, तो बेटा मॉडल क्लास क्या बन जाएगी, modal class is 600 to 800। Okay, now ये था फर्स्ट पार्ट। अब आगे बढ़ते हैं पार्ट नंबर सेकंड की तरफ। पार्ट सेकंड में क्या बेटा, find the median of the following data. इसी डेटा का मीडियन फाइंड करना है। इसी डेटा का क्या फाइंड करना बेटा, मीडियन फाइंड करना है। अच्छा, मीडियन फाइंड करने के लिए आपको पता है हमने क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी बनानी होती है। मैं इसी को आगे एक्सपेंड कर देता हूँ। चलो, तो ये बन गई क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। वेट अ मिनट, इसको ज़रा हम एक्सपेंड कर लें। हाँ ठीक है, तो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी क्या आ गई, 2, 2 प्लस 4 6, 6 और 7 13, 13 और 4 17 और 2 19 एंड 3 22 एंड 1 23 एंड 1 24। ठीक है, ये आ गई क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी। अच्छा, अब 24 अपॉन 2 क्या होता है बेटा, 24 अपॉन 2, एन अपना 24 आ गया ना। हमें क्या करना होता है, n by two that is 24 by two which is 12 है। ठीक है, अब हमने आगे क्या देखना होता है बेटा कि जो एन बाई टू आया उससे जस्ट ग्रेटर क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कौन सी है। एन बाई टू की वैल्यू क्या आई थी बेटा, एन बाई टू की वैल्यू आई थी 12, तो 12 से just greater cumulative frequency that is 13।
ठीक है। तो वही वाली अपनी क्या हो जाती है बेटा, मीडियन क्लास। तो यहाँ पे मॉडल और मीडियन क्लास दोनों के आ गई सेम। तो अपनी मीडियन क्लास क्या बन गई, 600 टू 800, ठीक है जी। तो मीडियन का आगे फॉर्मूला क्या आता है बेटा, वेट अ मिनट, हाँ ठीक है। तो मीडियन का बेटा आगे फॉर्मूला क्या बन जाता है अपने पास, हम्म, ये रहा। तो मीडियन का बेटा फॉर्मूला होता है, जो मीडियन है that is L plus N by two minus C F upon F multiply by H, ठीक है। अब यहाँ पे एल क्या होता है बेटा, एल होता है मीडियन क्लास का लोअर लिमिट। तो मीडियन क्लास क्या आई थी, ये वाली 600 टू 800, इसकी लोअर लिमिट है 600। तो यहाँ पे हम 600 पुट कर देंगे, प्लस एन बाई टू अपना आया था 12 माइनस क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी कौन सी होती है बेटा, कि जो भी अपनी मीडियन क्लास आई है उससे ऊपर वाली, यानी कि 6। इस केस में क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हो जाएगी 6। और फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है बेटा कि जो अपनी मीडियन क्लास थी उसकी frequency which is 7 here, okay. Multiply by H, H की वैल्यू क्या है बेटा, एच का मतलब होता है class size that is gap. इसमें गैप कितना है, 800 माइनस 600 दैट इज 200। तो गैप कितना आ रहा है बेटा, 200 का। तो इस तरह से अब इसको सोल्व करेंगे तो अपना मीडियन फाइंड आउट हो जाएगा। तो it will be 600 plus, uh, 12 minus 6 कितना आता है, six by seven into two hundred, ठीक है। बस अब इसको पॉइंट्स में कन्वर्ट कर लो, आपका आंसर आ जाएगा 1200 बाई सेवन, ठीक है। आगे ये 1200 बाई सेवन इसको सोल्व करो जरा, वेट अ मिनट, हाँ मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। मीडियन क्या आ गया अपना 600 प्लस 1200 बाई सेवन। तो इस अकॉर्डिंग अपना मीडियन क्या बन जाएगा, 600 प्लस ये बन जाएगा, अ, सेवन वन ज़ार सेवन, अ, फाइव फाइव जीरो फिफ्टी, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन, वन जीरो टेन, सेवन वन ज़ार सेवन, थ्री जीरो थर्टी, तो फोर ट्वेंटी एट, फिर ट्वेंटी आ गया, सेवन टू ज़ार फोर्टीन, बस इससे आगे जाने की जरूरत नहीं है। तो अपना जो मीडियन था, मीडियन क्या आ जाएगा बेटा, अ, seven seven one point four two millimetre, ठीक है। तो ये अपना मीडियन बन जाएगा। अच्छा अब आगे देखते हैं नेक्स्ट पार्ट में क्या पूछा गया, फाइंड दी मीन। अगले पार्ट में उसने मीन पूछ लिया, तो बेटा मीन के आपके पास दो तीन मेथड है, डायरेक्ट मेथड है, आपकी इच्छा जो मर्जी मेथड लगा लो, ठीक है। अच्छा अब आगे मीन के लिए फिर मैं टेबल को थोड़ा और प्रोड्यूस कर देता हूँ। अच्छा मीन के लिए बेटा हमें क्या कुछ चाहिए होता है, मीन के लिए हमें सबसे पहले एक्स आई चाहिए होता है, ठीक है। तो एक्स आई का मतलब क्या होता है कि क्लास इंटरवल की मिडल वैल्यू। एक्स आई का मतलब क्या होता है, क्लास इंटरवल की मिडल वैल्यू। तो यहाँ पे 200 और 400 इसकी मिडल वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, 300, ओके। 400 और 600 इसकी वैल्यू आ जाएगी 500। आपको शॉर्टकट मैंने लेक्चर वीडियोस में बताया कि जितना ये गैप होता है उसको ऐड करते जाओ, यानी कि आपने फर्स्ट एक्स आई निकाल लिया, ठीक है, उसके बाद 200 का गैप है ना हर एक क्लास इंटरवल में, तो 200 ऐड करते जाओ, 7 9 11 thirteen, fifteen and seventeen. मेरी बात को समझ गए? ये आपका क्या बन जाएगा, एक्स आई। अच्छा, अब अपना अगला काम क्या होता है, लास्ट काम, एक्स आई और एफ आई को कर देना है मल्टीप्लाई, ठीक है। एक्स आई और एफ आई को क्या कर देना बेटा, मल्टीप्लाई। तो यहाँ पे एक्स मल्टीप्लाई एफ जैसे मर्जी लिख लो। तो ये रहा आपका एफ, ये रहा एक्स, तो ये बन जाएगा सिक्स हंड्रेड, ये बन जाएगा टू थाउजेंड और ये बन जाएगा फोर्टी नाइन हंड्रेड, ये बन जाएगा थर्टी सिक्स हंड्रेड, ये बन जाएगा ट्वेंटी टू हंड्रेड, ये बन जाएगा थर्टी नाइन हंड्रेड, ये बन जाएगा फिफ्टीन हंड्रेड और ये बन जाएगा सेवनटीन हंड्रेड, ठीक है। आगे क्या करना है, इनको प्लस करना है, ठीक है जी। तो ये आ गया लास्ट में, प्लस करके क्या बन जाएगा ये zero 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 zero, last में ज़ीरो आ गया, zero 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 zero, सब जगह ज़ीरो है, फिर से ज़ीरो आ गया, ये बन गया छः और नौ पंद्रह और छः इक्कीस बाईस तेईस दस तैंतीस बत्तीस, बत्तीस और पाँच सैंतीस, सैंतीस और सात चौतालीस, फोर्टी फोर, फोर कैरी, चार दो छः चार दस तीन तेरह तीन सोलह सतारह अठारह उन्नीस बीस, तो ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड। और इन सबको प्लस करेंगे तो हमने कर ही रखा है, क्या बन रहा है ट्वेंटी फोर। तो बस ये अपना मीन का फॉर्मूला आ गया। तो आगे मीन क्या आ जाएगा बेटा, मीन आ जाएगा अपना mean equals to sigma F I multiply X I upon sigma F I, ठीक है। तो F I into X I क्या बन गया था ट्वेंटी थाउजेंड एंड फोर हंड्रेड और ये बन गया था ट्वेंटी फोर। अब बस इसकी कटिंग कर दो, जो भी आपका आंसर आ जाएगा। इसको कटिंग कर देंगे बारह, इसको कटिंग कर देंगे एक सौ दो, ये गया छः, ये बन जाएगा फिफ्टी वन, ये बन जाएगा थ्री और ये बन जाएगा थ्री वन ज़ार थ्री, फिर ट्वेंटी वन, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, नहीं एक मिनट, थ्री वन ज़ार थ्री, एक मिनट, ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा टू, टू टू ज़ार फोर इलेवन, टू फाइव ज़ार टेन, टू फाइव ज़ार टेन, ये रहा, ठीक है। और ये थ्री के टेबल पे कट हो गया, ये बन जाएगा थ्री एट ज़ार twenty four, fifteen, three five ज़ार फिफ्टीन, एट फिफ्टी। तो बेटा जो अपना मीन था that comes out to be eight fifty millimetre, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, लास्ट में क्या है कि if sub division having at least thousand M M rainfall during monsoon season is considered good rainfall. उसने बोला कि कम से कम अगर थाउजेंड, ये रहा थाउजेंड, अगर कम से कम थाउजेंड एम एम रेनफॉल हो उसको हम अच्छी रेनफॉल कंसीडर करेंगे, तो how many sub division had good rainfall. तो बताओ कितनी सब डिवीजन की रेनफॉल अच्छी है, यानी कि थाउजेंड से ज़्यादा वाले सारे कर लेंगे, थाउजेंड से ज़्यादा वाले ये वाले सारे हैं, तो कितने आ गए बेटा टू प्लस थ्री फाइव और वन सिक्स और वन सेवन, तो सेवन आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो ये जो आपका थर्ड पार्ट होगा, थर्ड पार्ट ये था और वाला पार्ट। थर्ड पार्ट में क्या करेंगे, रीजन्स हैविंग सब डिवीजन, यहाँ पे सब डिवीजन लिखा हुआ, तो हम क्या लिखेंगे, sub divisions having good rainfall, ठीक है। तो ऐसी सब डिवीजन जहाँ पे रेनफॉल क्या है काफ़ी अच्छी है, उसका आंसर क्या आएगा बेटा, उसका आंसर आ जाएगा थाउजेंड से ऊपर था, यानी कि two plus three plus one plus one, okay. तो वो बन जाएगा two three one and one, answer आ गया सेवन, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आज की वीडियो का। जो सेकंड केस स्टडी क्वेश्चन है, सेकंड केस स्टडी क्वेश्चन में क्या बोला गया देखो, The discus throw is an event in which an athlete attempts to throw the discus, the athlete spins anti clockwise. अच्छा, डिस्कस थ्रो के बारे में बताया गया, ठीक है, half through the circle then release the throw, ठीक है। उसने बोला ये हाफ सर्कल कंप्लीट करके वो फिर उसको रिलीज कर देता है, ठीक है। पहले ये एक सर्कल ख़त्म करा, फिर उसके बाद ये दूसरा आधा सर्कल और ख़त्म करके यहीं से उसको रिलीज़ कर देता है टेंजेंट लाइन पे। तो when released the discus travels along the circular spin orbit. अब देखते हैं इसके बाद जो अपना क्वेश्चन है वो क्या कहता है। अच्छा, in the given figure A B is one such tangent to the circle of radius 75 centimetre, ठीक है। ए बी एक टेंजेंट गिवन है, point O is the centre of the circle, ये रहा, एंगल ए बी और 30 डिग्री है, ये रहा A B O, that is 30 degree. P Q is parallel to O A, जो पी क्यू और ओ ए हैं that are parallel to each other, ये भी गिवन है। अच्छा, अब इस इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हमें क्या बताना बेटा, हमें ए बी की लेंथ बतानी है, यानी कि ये पूरी वाली लेंथ, ओ बी बताना है यानी कि ये वाली लेंथ, फिर ए पी और पी क्यू, ये रहा ए पी और ये रहा पी क्यू, ठीक है। अच्छा, अब बेटा ध्यान से देखो, आपने थ्योरम 10.1 पढ़ी हुई है कि जो भी अपना रेडियस होता है वो हमेशा टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है, यानी कि अगर मैं इस ट्रायंगल की बात करूँ तो ये एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल नहीं बन गई। तो बेटा अगर राइट एंगल ट्रायंगल बन गई तो मैं इसमें अपनी ट्रिग्नोमेट्री लगा सकता हूँ। चैप्टर नंबर कौन सा था वो, एट्थ, इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री, समझे। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, देखो बेटा हमें क्या फाइंड करना है, ए बी फाइंड करना है। ये परपेंडिकुलर बन गया 75 है और बेस अपने को ए बी फाइंड करना है, तो perpendicular upon base tangent 30 degree नहीं होता, समझ गए, ठीक है कि नहीं। तो परपेंडिकुलर क्या था, क्वेश्चन नंबर 37, परपेंडिकुलर था ओ ए अपॉन बेस था ए बी, ये बन गया टेंजेंट 30 डिग्री, ठीक है। अच्छा, ओ ए जो रेडियस था 75 गिवन है, ए बी अपने को फाइंड आउट करना है, this is part first, tangent 30 is one upon root three, तो जो ए बी है, A B comes out to be 75 under root three centimetre. तो ये तो हो गया अपना फर्स्ट पार्ट बड़ी आसानी से, ठीक है, समझ गए ना इस बात को कैसे करा, बिल्कुल ईजी, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन था। अच्छा, अब ओ बी की वैल्यू, अच्छा ओ बी क्या बेटा, अगर इस ट्रायंगल में देखो तो ओ बी अपना हाइपोटेन्यूज है, तो अगेन परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज वो बन जाएगा साइन 30 डिग्री, परपेंडिकुलर 75 है, हाइपोटेन्यूज फाइंड करना है, तो ओ ए अपॉन ओ बी, ठीक है। तो अब हम क्या लिखेंगे, O A upon O B that is sine 30 degree, ठीक है। तो ओ ए की वैल्यू अगेन 75 है, O B hypotenuse find out करना है, sine 30 is half, cross multiply कर देंगे तो 75 इंटू टू हो जाता है 150 सेंटीमीटर, ये अपना ओ बी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने सी पार्ट की तरफ। सी पार्ट में क्या बेटा कि find the length A P. C part में क्या करना बेटा कि ये ए पी जो लेंथ है वो फाइंड आउट करनी है अपने को।
ठीक है। इसके लिए बड़ा अच्छा, अब देखना बेटा अभी बीपीटी का इस्तेमाल हो जाएगा, दोनों चैप्टर मिक्स कर दिया उसने, ट्रायंगल वाला भी और इंट्रोडक्शन टू ट्रिग्नोमेट्री भी। अच्छा, एपी फाइंड आउट करना है ना अपने को, ठीक है। अब बेटा ध्यान दो, ये ओ बी हमने पूरा 150 फाइंड आउट कर रहा है अभी, ये ओ बी पूरा 150 फाइंड आउट कर रहा है ना अभी, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये देखूं ओ से लेके क्यू तक, ये रेडियस नहीं है, ध्यान से देखो, ये सेंटर है, ये सर्कल का पॉइंट है, तो ओ से क्यू रेडियस है ना, और रेडियस तो अपने को 75 गिवन है, यानी इतना पोर्शन तो 75 हो गया, और पूरा पोर्शन कितना है 150 है, तो यानी कि इतना पोर्शन भी तो वन सेवेंटी फाइव हो गया, ठीक है। देखो ध्यान से क्या कह रहा हूँ मैं, ओ बी, देखो यहाँ पे करके दिखाता हूँ, ओ बी, वेट अ मिनट, हाँ ओ बी क्या है बेटा, ओ बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो ध्यान से, ओ बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, ओ बी को लिख सकता हूँ मैं O Q plus Q B, ठीक है। क्या लिख सकता हूँ इसको मैं, O Q plus Q B, ठीक है। ओ बी पूरा कितना था 150 equals to, equals to O Q, O Q को क्या लिखूँ मैं, 75 लिख दूँ, ठीक है, क्यों, क्योंकि वो क्या है, रेडियस है, प्लस क्यू बी। तो यहाँ से बेटा क्यू बी की वैल्यू क्या आ गई, 75 ना आ गई, ठीक है, यही तो मैं बोलना चाह रहा हूँ, क्यू बी की वैल्यू क्या आ गई, 75 सेंटीमीटर। अच्छा अब देखो ये पूरा 150 था और ये दोनों इक्वल हाफ्स में बट गया, यानी कि क्यू मिड पॉइंट ना हो गया। क्यू जब मिड पॉइंट हो जाएगा ओ बी का, ध्यान दो, therefore Q is mid point of O B. अब आप बोलोगे कि सर आप इतना क्यों कर रहे हो, अभी देखना ये चीज़ अगर आपको समझ आ गई ना, अभी एक मिनट में आपका आंसर आ जाएगा, बिल्कुल एक मिनट में आपका आंसर आ जाएगा। ओ बी का मिड पॉइंट आ गया, मैं नेक्स्ट लाइन पे शुरू कर देता हूँ। हाँ ये देखो, ये अब ओ बी का, वेट अ मिनट, हाँ अब ठीक है, हाँ अब एंगल ठीक है। अच्छा ये ओ बी का मिड पॉइंट बन जाएगा। देखो बेटा अगर मैं इस ट्रायंगल को घुमा दूँ ऐसे करके, देखो आपने ट्रायंगल्स ऐसे देखी हुई हैं बेटा, आपके पास बीपीटी वाले चैप्टर में होता था कि अगर उसने पी क्यू और ओ ए को पैरेलल दे रखा है, पी क्यू और ओ ए अगर पैरेलल है और किसी एक साइड पे हमें मिड पॉइंट मिल गया तो वो दूसरी साइड वाला पॉइंट भी मिड पॉइंट ही होता है। ये आपका 6.2 में क्वेश्चन है, I don't remember ये एक्सरसाइज 6.2 में है कि 6.3 में, वहाँ पे आप ये प्रूव करते हो कि अगर दो लाइंस आपस में पैरेलल है और किसी एक लाइन का मिड पॉइंट गिवन है तो वो दूसरी लाइन का भी मिड पॉइंट ही बन जाता है। बात को समझ गए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब हो गया कि पी भी ए बी का मिड पॉइंट है, ठीक है। Therefore, therefore P is also a mid point of A B, तो पी भी ए बी का मिड पॉइंट है, ठीक है। अब देखो इससे क्या फ़ायदा होगा बेटा, अगर पी हो गया मिड पॉइंट तो ए पी हमें जो फाइंड आउट करना है वो पूरे ए बी का हाफ ना हो जाएगा, ठीक है। जो ए पी फाइंड आउट करना है पूरे ए बी का हाफ हो जाएगा ना। देयरफॉर जो ए पी है, A P equals to half of A B ना, ठीक है जी। तो ए बी हमने अभी फाइंड आउट कर लिया, ए बी क्या बेटा, हमने फाइंड आउट करा था अभी फर्स्ट पार्ट में seventy five under root three, तो ये है seventy five under root three by two centimetre, ठीक है। अब करते हैं इसका और वाला पार्ट। और वाले पार्ट में क्या है, find the length P Q. P Q की लेंथ फाइंड करनी है, ये रहा पी क्यू। अब देखो बेटा, अगर मैं अगेन इस ट्रायंगल को घुमा लूँ तो बीपीटी में एक बड़ा शानदार रिजल्ट होता है कि ये पी क्यू फाइंड करना है, ओ ए दे रखा है, तो एक क्या रिजल्ट होता है बेटा कि B Q upon B O पूरा, मेरी बात को समझ गए, B Q upon B O पूरा किसके इक्वल होगा, Q P upon O A, ठीक है। ये भी बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम का रिजल्ट होता है, ठीक है। आप लिख लो P Q is parallel to O A, क्या लिखो आप, P Q is parallel to O A, therefore by using basic proportionality theorem, exam में आप पूरे स्पेलिंग लिख के आओगे, बीपीटी नहीं लिखोगे। तो बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी का रिजल्ट क्या कहता है बेटा, ये रहा, वो कहता है कि B Q upon B O पूरा, B Q upon B O पूरा किसके इक्वल हो जाएगा बेटा, Q P upon O A, ठीक है। वो किसके इक्वल होगा बेटा, Q P upon O A, ठीक है। अब बस वैल्यूज पुट करनी है, आपका आंसर आ गया। जो बी क्यू था अपना, बी क्यू अपने सेवेंटी फाइव, ये रहा क्यू बी, क्यू बी हमने सेवेंटी फाइव निकाला था। बी ओ, बी ओ कितना था बेटा, बी ओ, बी ओ पूरा था वन हंड्रेड एंड फिफ्टी, ये रहा बी ओ वन फिफ्टी निकाला था। क्यू पी, क्यू पी अपने को फाइंड आउट करना है, और ओ ए आ गया, ओ ए था रेडियस सेवेंटी फाइव, तो क्यू पी की वैल्यू क्या आ गई बेटा, seventy five into seventy five upon one fifty, तो इसको कर दिया टू, तो क्यू पी की वैल्यू क्या आ गई बेटा, seventy five by two centimetre, और यही अपने को फाइंड आउट करना था एट द एंड, ठीक है। तो यहाँ से अपना क्यू पी या पी क्यू जो मर्जी लिख लो, वो सेवेंटी फाइव बाई टू आ गया। अच्छा, थर्टी एथ क्वेश्चन देखो बेटा, बड़ा आसान बड़ा ईजी क्वेश्चन है, सबसे ईजी क्वेश्चन बोलूँगा मैं इसको। While designing the school year book, ठीक है, स्कूल की एक बुक डिजाइन करनी है, teacher asked the student that the length and width of the particular photo is increased by x units each to double the area of the photo. उसने क्या बोला कि ये फोटो का ओरिजिनल था डायमेंशन, ठीक है, ओरिजिनल डायमेंशन क्या थी बेटा, एटीन बाय ट्वेल्व, तो उसने बोला उसकी लेंथ भी एक्स बढ़ा दी और उसकी विड्थ भी एक्स बढ़ा दी, ताकि जो नई फ़ोटो है उसका जो एरिया है वो पुरानी फ़ोटो के मुकाबले डबल हो जाए, ठीक है। मतलब नई पुरानी फ़ोटो का एरिया अगर फाइव है तो नई फ़ोटो का टेन हो जाएगा, पुरानी का सिक्स है तो नई वाली का ट्वेल्व हो जाएगा, डबल हो गया मतलब, ठीक है। The original photo is eighteen centimetre into twelve centimetre, ये रही ओरिजिनल एटीन इंटू ट्वेल्व। आगे based on the above information answer the following question, तो कुछ क्वेश्चंस के आंसर बताने हैं। Write an algebraic equation depicting the above information. सबसे पहले तो भाई साहब एल्जेब्राइक इक्वेशन बनानी है इसकी, तो क्या बनेगी ये देखो, बड़ा आसान बड़ा इजी क्वेश्चन है। एल्जेब्राइक इक्वेशन क्या बन जाएगी इसकी, this is question number thirty eight. एक मिनट, इसको ना मैं अलग ही पेज पे करता हूँ, हाँ यहाँ पे कर देते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, बेटा मिनट, हाँ ये रहा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, ठीक है। अच्छा अब देखो क्या हो रहा है इस वीडियो में, सॉरी इस फोटो में क्या बता रहे हैं वो, कि हमें अलजेब्राइक एक्सप्रेशन बनाना। अब देखो ओरिजिनल क्या था, एटीन इंटू ट्वेल्व, ठीक है। तो ओरिजिनल एरिया, ओरिजिनल लेंथ ऐसे बोल दो चाहे, ओरिजिनल लेंथ क्या थी, eighteen centimetre. Original breadth, original जो इसकी ब्रेड्थ थी वो क्या थी बेटा, ट्वेल्व सेंटीमीटर, ठीक है। तो जो ओरिजिनल एरिया, ठीक है, ओरिजिनल एरिया या ओल्ड एरिया बोल दो इसको, वो क्या बन जाएगा, एटीन इंटू ट्वेल्व, यानी कि इतना सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये क्या बन जाएगा, छियानवे नाइन्टी सिक्स बारह बाई इक्कीस, दो सौ सोलह बन गया, ठीक है। अब देखो न्यू, न्यू लेंथ क्या बन जाएगी बेटा, न्यू लेंथ बन जाएगी एटीन प्लस एक्स सेंटीमीटर। अगर हम न्यू ब्रेड्थ की बात करें तो न्यू ब्रेड्थ क्या बन जाएगी बेटा, ट्वेल्व प्लस एक्स सेंटीमीटर। अगर हम नए एरिया की बात करें तो नया एरिया भी क्या बन जाएगा, eighteen plus x multiply twelve plus x centimetre square. इतना तो क्लियर है, ठीक है ना, रेक्टेंगल का एरिया का फॉर्मूला लगा दिया। अच्छा, अब क्वेश्चन में क्या गिवन था कि जो नया एरिया है, क्वेश्चन में क्या गिवन था, जो नया एरिया है वो पुराने एरिया का, जो नया एरिया है वो पुराने एरिया का क्या है, डबल है। ये अपना क्वेश्चन था। तो बस नया एरिया क्या आ गया बेटा, eighteen plus x multiply twelve plus x, ये बन गया two times old area which was two one six centimetre square, ठीक है। अब अलजेब्राइक एक्सप्रेशन बन जाएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दो, एटीन इंटू ट्वेल्व दो सौ सोलह plus eighteen x plus twelve x plus x square क्या बन गया, इसको टू से मल्टीप्लाई कर दो, बारह फोर्टी थ्री, ठीक है। अब इस सबको यहाँ पे ले जाओ, ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस अठारह और बारह कितना हो गया, thirty x minus two one six minus four three two, समझे। चलो एक स्टेप लिख ही देता हूँ, minus four three two equals to zero. तो ये बन गई आपकी अलजेब्राइक इक्वेशन, इनको माइनस कर दो तो ये आ गया फर्स्ट पार्ट का आंसर, ठीक है। ये क्या बन जाएगा बेटा, ट्वेल्व माइनस सिक्स सिक्स आ गया, फिर यहाँ पे टू माइनस वन वन आ गया, ये आ गया टू वन सिक्स। बात को समझ गए, ये था आपके फर्स्ट पार्ट का आंसर अलजेब्राइक एक्सप्रेशन। आगे write the corresponding quadratic equation in standard form. अच्छा बेसिकली बेटा जो आपका ये है ना, ये फर्स्ट पार्ट का आंसर यहाँ पे खत्म हो गया, यहाँ से आपका सेकंड पार्ट शुरू हो गया। बेसिकली उसने बोला था अलजेब्राइक एक्सप्रेशन बनाओ, वो हमने बना दिया। सेकंड पार्ट में पूछा कि इसकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाओ स्टैंडर्ड फॉर्म में, ये हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन भी बना दी स्टैंडर्ड फॉर्म में, ठीक है। अब चलते हैं पार्ट नंबर थ्री की तरफ। थर्ड पार्ट में क्या है कि what should be the new dimension of the enlarge photo. तो वो कहता है नई डायमेंशन बताओ। तो बेटा नई डायमेंशन क्या थी हमारे पास, नई डायमेंशन तो ये थी ना एटीन प्लस एक्स और ट्वेल्व प्लस एक्स, यानी कि हमें अगर एक्स की वैल्यू पता चल जाए तो हम नई लेंथ और नई ब्रेड्थ यानी कि नई डायमेंशन बता देंगे, ठीक है। तो यहीं से शुरुआत होती है अपने पार्ट नंबर थ्री की, ठीक है। अच्छा थर्ड पार्ट में क्या है, इसको सोल्व करना। तो सोल्व करने के अगेन दो तरीके हैं, चाहे तो आप फैक्टराइजेशन का यूज़ करो चाहे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। लेकिन क्वाड्रेटिक फॉर्मूला में जब आप फोर ए सी करोगे तो सी तो ऑलरेडी इतना बड़ा है, फोर से मल्टीप्लाई करोगे रूट लोगे तो वो ऑलरेडी बड़ा काम हो जाएगा, ठीक है। तो मैं हमेशा बच्चों को कहता हूँ कि जब भी आपको सी बड़ा दिखाई दे तो आप फैक्टराइजेशन को ही प्रायोरिटी देना, ठीक है।
बाकी आप रूट निकालने के लिए मेरी शॉर्ट्स देखना इस चैनल पे पड़ी हुई हैं, शॉर्टकट ट्रिक्स आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प होगी टाइम बचाने में। चलो दो सौ सोलह का अगर मैं करूँ, वेट अ मिनट, यहीं पे कर देते हैं, चलो टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, तो ये आ जाएगा टू वन ज़ीरो एट, फिर आ जाएगा टू फिफ्टी फोर, फिर आ गया टू ट्वेंटी सेवन, फिर three three sorry nine three three and one. अब इसकी पेयरिंग करो, पेयरिंग क्या करनी है हमने, हमने प्लस थर्टी बनाना है, इस अकॉर्डिंग पेयरिंग करनी है कि हमने प्लस थर्टी बनाना है, ठीक है। तो नौ अठारह हाँ ठीक है बेटा, अगर मैं देखो मैं अलग यूज़ कर लेता हूँ, अगर मैं इनको और इनको इकट्ठा कर दूँ, ठीक है, इन दोनों को इकट्ठा कर दूँ और इनको इकट्ठा कर दूँ, थ्री टू ज़ार सिक्स, तो बेटा देखो थर्टी बन रहा है मेरा आसानी से। कैसे बन रहा है ये देखो, two multiply two four, three multiply three nine, nine four ज़ार थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स में से ये थ्री टू ज़ार सिक्स माइनस करेंगे तो थर्टी आ गया, ठीक है। तो थर्टी सिक्स और थर्टी ये दोनों बन गए, तो ये बन गया x square plus thirty six x minus six x minus two one six equals to zero. तो एक्स कॉमन करा तो x plus thirty six minus six common करा तो x plus thirty six equals to zero, ठीक है। तो यहाँ से क्या बन गया, जब x plus thirty six common हुआ तो x minus six equal to zero, तो यहाँ से x की दो वैल्यूज़ आ गई बेटा, माइनस थर्टी सिक्स और प्लस सिक्स। अब आपको पता है x क्या थी बेटा, एक्सिस की साइड ही तो है, एक्सिस की साइड का पोर्शन ही तो है, और साइड कभी नेगेटिव होती नहीं, तो माइनस थर्टी सिक्स तो हो जाएगा रिजेक्ट, और x की वैल्यू क्या आ जाएगी फिर सिक्स। लेकिन हमने नई डायमेंशन बतानी है, तो नई डायमेंशन में क्या है, एटीन और ट्वेल्व में x कर देंगे प्लस, ठीक है जी। तो देयरफॉर न्यू लेंथ, जो नई लेंथ थी वो क्या आ जाएगी, eighteen plus six that is twenty four centimetre. और जो अपनी नई ब्रेड्थ है, नई ब्रेड्थ क्या बन जाएगी, twelve plus six that is eighteen centimetre, समझे। चलो अब बढ़ते हैं लास्ट पार्ट की तरफ। लास्ट पार्ट क्या कहता है, और वाला, can any rational value of x makes the new area equal to two twenty centimetre square. वो कहता है कि नया एरिया टू ट्वेंटी सेंटीमीटर स्क्वायर बन जाएगा ताकि कोई एक्स रैशनल मिल जाए। बना के देख लेते हैं बेटा। नया एरिया क्या था अपना, अ, नया एरिया ये था बेटा eighteen x plus twelve x, मेरी बात को समझ गए, नया एरिया ये था ना eighteen x plus twelve x, ठीक है जी। तो अगर मैं इसका और वाला पार्ट करना चाहूँ तो नया एरिया क्या बन, बन गया था, eighteen x plus twelve plus x equals to two hundred twenty. अब आप बोलोगे कि सर एक्स की वैल्यू तो फाइंड आउट कर दिया, फिर हम एक्स क्यों लिख रहे हैं। बेटा वो अलग क्वेश्चन था, ये अलग क्वेश्चन है। इसमें वो कह रहा है कि दोबारा एक्स फाइंड करो ताकि मेरा एरिया कितना बन जाए टू ट्वेंटी। इस केस में टू ट्वेंटी थोड़ी था एरिया, समझे। तो उससे अकॉर्डिंग एक्स भी तो चेंज हो जाएगा ना। तो फिर से वही है, एटीन इंटू ट्वेल्व कितना आ गया, two one six plus eighteen x plus twelve x कितना बन जाएगा ये, Thirty x plus x square equals to two twenty. तो उस अकॉर्डिंग जो अपनी इक्वेशन है, इक्वेशन क्या बन गई बेटा, आ, ये वाली बन गई, कुछ इस तरह से अपनी इक्वेशन बन गई, ठीक है। नहीं ये गलत नहीं कर दिया, हाँ ये बन जाएगा एक्चुअली टू ट्वेंटी और टू वन सिक्स, ये बन जाएगा minus four equals to zero, ठीक है। तो अगर हम इसका डिस्क्रिमिनेंट फाइंड करें बेटा, b square minus four a c, तो डिस्क्रिमिनेंट बन जाएगा thirty square minus four into a into c, तो ये बन गया nine hundred plus sixteen, that is nine hundred and sixteen. अब देखो बेटा यहाँ पे है थोड़ा ट्विस्ट, वो कह रहा है कि हमें रूट्स कौन से चाहिए बेटा, वो कह रहा है हमें रूट्स चाहिए रैशनल, हमें रूट्स कौन से चाहिए, रैशनल चाहिए। अब अगर रूट्स रैशनल है तो ये डिस्क्रिमिनेंट मतलब x की वैल्यू तो बेटा ऐसी आएगी ना, minus b plus minus b square minus four a c upon two a, यही वैल्यू होती है। तो बेटा अगर मैं इसको देखूं रूट नाइन वन सिक्स, इसका तो ये तो परफेक्ट स्क्वायर है ही नहीं, अगर ये परफेक्ट स्क्वायर होगा तभी तो रैशनल वैल्यू आएगी। इस तरह के मैंने एम सी क्यूज़ करवा रखे हैं, एम सी क्यू सेक्शन में जाके देखना, मैं एम सी क्यूज़ की प्लेलिस्ट का लिंक भी डाल दूंगा, ठीक है। तो ये रैशनल रूट कब आते हैं कि जब रूट के अंदर आने वाली चीज़ परफेक्ट स्क्वायर हो, लेकिन नाइन वन सिक्स तो परफेक्ट स्क्वायर है ही नहीं, ठीक है। Since nine one six is not a perfect square, nine one six जो है वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, देयरफॉर, देयरफॉर क्या आ जाएगा, there is there is no rational value, so ऐसी कोई रैशनल वैल्यू नहीं मिलेगी किसकी, एक्स की, such that, such that area becomes, area becomes या एरिया विल बी, जो मर्जी लिख दो, that is the area will be two twenty centimetre square. बात को समझ गए, ठीक है। मेन पॉइंट इसमें ये ध्यान में रखने वाला था कि रैशनल का मतलब क्या है कि जो आपके रूट्स हैं वो, मतलब जो रूट के अंदर वाली चीज़ है वो क्या हो, परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये था आपका Section-E, जिसके साथ ये वाला प्रीवियस ईयर का, अ, पेपर ख़त्म होता है। अगली वीडियो में बेटा हम एक नए P, पी वाई क्यू के साथ मिलेंगे, एक नए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के साथ मिलेंगे। So till then good bye and take care.